7.2.3 पाचन तंत्र का कार्य Function of Digestive System अब तक हमने मुह में पाचन की प्रक्रिया का अध्यन किया आहर नली की भित्ती में शलेशमा का स्राव होता रहता है इसकी मान स्पेशियों में क्रमशय संकुचन और फैलाव से भोजन आगे बढ़ता है इस प्रक्रिया को हम क्रमानु कुचन पेरिस्टालसिस कहते हैं गले अमाशय वा छोटी आथ के सिरों में वाल्व जैसी संरचनाएं होती हैं जिससे भोजन की निश्चित मात्रा ही आहर नली में आगे बढ़ती है मुह से भोजन ग्रसनी फैरिंग से होता हुआ एक लंबी नली ग्रसी का इजोफेगस द्वारा अमाशय में पहुचता है अमाशय की भित्ती में पाई जाने वाली ग्रंतियों के स्राव में मुख्यता एंजाइम पेपसीन और हाइड्रोकलोरिक अमल होते हैं इससे मुख्यता प्रोटीन का पाचन होता है आमाशय में होने वाली क्रियाओं से भोज्य पदार्थ गाढ़े द्रव जैसा हो जाता है यहां से यह छोटी आत में जाता है छोटी आत आहर नली का सबसे लंबा भाग है लगभग 20 फीट यक्रित और अगनाशय आहर नली से जुड़ी पाचक ग्रंतियां हैं इनके स्रावित पाचक रस नलीों द्वारा छोटी आत में पहुँचते हैं अगनाशय से स्रावित पाचक रस में उपस्थित सोडियम बाई कार्बोनेट से छोटी आत का माध्यम छारिय हो जाता है इस छारिय माध्यम में पाचक रस के एंजाइम क्रियाशिल हो जाते हैं और कार्बो हाइडरेट, वसा और प्रोटीन के पाचन की प्रक्रिया पूर्ण होती है हमारे आहार नली में कई प्रकार के ऐसे पदार्थ भी स्रावित होते हैं जो उत्प्रेरक का काम करते हैं यह अलग-अलग प्रकार के हार्मोन्स हैं आपको जानकर आश्चर होगा कि यहां पाय जाने वाले सुक्ष्म जीवों मुखे रुप से जिवानों के जैविक प्रक्रियाओं से भी हमारी पाचन प्रक्रिया पूर्ण होती है क्या आप जानते हैं अगनाशय से निकलने वाले स्राव में अमाइलेज, ट्रिपसिन और लाइपेज नामक एंजाइम पाय जाते हैं और इनसे क्रमश कार्बोहाइडरेट, प्रोटीन वा वसा का पाचन होता है पूर्ण पाचन से भोजन के मुख्य अव्याओं का अबगटन होता है प्रोटीन का अमीनो अमल में जटील कार्बोहाइडरेट जैसे मंड, सरल कार्बोहाइडरेट जैसे ग्लुकोज में वसा वसी अमल और ग्लिसरॉल में बदल जाते हैं यक्रिस से पित बाइल का स्राव होता है यह स्राव नली के द्वारा छोटी आत में पहुँचता है छोटी आत में वसा की बड़ी गोलिकाएं पित्त के द्वारा छोटी गोलिकाओं में तूटती है इमलसी करन प्रक्रिया द्वारा इससे वसा पर एंजाइम लाइपेज का प्रभाव बढ़ जाता है छोटी आत में पचे हुए भोजन का अवशोशन होता है इसकी आंतरिक सता मुड़ी हुई होती है इन मुड़ी हुई सनरचनाओं को हम दिर्क रोम विलाई कहते हैं इन में भोजन के अव्याओं के अवशोशन के लिए विस्तरित सता उपलब्द होती है यहाँ से पचा हुआ भोजन रक्त परिवहन तंत्र की महीन रक्त वाहिनियों और लसिका वाहिनियों में जाता है छोटी आत में जल की कुछ मात्रा भी अवशोशित होती है जिन पदार्थों का अवशोशन छोटी आत में नहीं हो पाता है, वह बड़ी आत में पहुँचते हैं यहां अधिकांश जल का अवशोशन हो जाता है शरीर की विभिनिक रियाओं के लिए जल महत्वपूर्ण विलायक है अपचित भोजन या मल और कुछ गैसें मल द्वार एनस से शरीर के बाहर निकल जाती है जो भोजन खाते हैं वह हमें उर्जा प्रदान करता है यह भोजन जटिल पदार्थों से बना होता है और उर्जा उत्पन करने के लिए इसे सरल पदार्थों में तोड़ने की जरूरत होती है यह कार्य पाचन तंत्र द्वारा किया जाता है आहार नाल मूल रूप से मुह से मल द्वार तक फैली एक लंबी नली है जैसे जैसे भोजन इसकी नली से गुजरता है इसका विखंडन, पाचन और अवशोशन होता है जबकि अपच भोजन उत्सरजित हो जाता है भोजन मुह में जाता है जहां यह दांतों के द्वारा चबाया और जीव की सहायता से लार के साथ मिश्रित हो जाता है लार में मौजूद एंजाइम, लार एमाइलेज स्टार को शरकरा में तोड़ देते हैं आंशिक रूप से पचा भोजन, क्रमा कुंचन कहलाने वाली तरंग के समान पेशीय संकुचन द्वारा ग्रास नली से आमाशय में चला जाता है आमाशय की पेशियां भोजन को मत कर पाचन हेतू, हाइड्रोक्लोरिक अमल, पेपसिन नामक एंजाइम तथा म्यूकस अथवा श्लेश्मा नामक पाचक रसों के साथ मिला देती है एक बार अमाशय में भोजन का पाचन हो जाता है, यह छोटी आथ में चला जाता है पेशी जो इस प्रवाह को नियंत्रित करती है, पाइलोरिक स्पिंक्टर कहलाती है भोजन का पूर्ण पाचन छोटी आथ में होता है, जो छह से साथ मीटर लंबी कुंडली का रनली का होती है यह यकृत और अग्नियाशय द्वारा स्त्रावित रस भोजन में मिलकर भोजन का और पाचन करते है अग्नियाशय रस द्वारा स्त्रावित अग्नियाशय रस, ट्रिपसिन और लाइपेज नामक एंजाइम से युक्त होता है ट्रिपसिन प्रोटीन का पाचन करता है, जबकि लाइपेज इमल्सिकृत वसा को तोड़ता है छोटी आथ द्वारा स्त्रावित अग्नियाशय रस, उन एंजाइमों से युक्त होता है जो प्रोटीन को एमिनो अमल में, कार्बोहाइड्रेट को ग्लुकोज में और वसा को वसी अमल तथा ग्लिसरॉल में तोड़ देते हैं पचा हुआ भोजन छोटी आथ की दिवारों पर असंखित अंगुली जैसी आकृती वाले अंकुरों द्वारा अवशोशित कर लिए जाते हैं अंकुर रक्त वाही काउं से संब्रद्ध होते हैं जो अवशोशित भोजन को शरीर के विभिन अंगों तक ले जाती हैं अपचा और अनवशोशित भोजन बड़ी आथ में जाता है जहां पर सुक्ष्म अंकुर लवण और जल को अवशोशित कर लेते हैं अपचा भोजन अब एक ठोस आकार ले लेता है यह तब तक मलाशय में जमा रहता है जब तक कि यह मल द्वार द्वारा बाहर नहीं निकाल दिया जाता है क्या आप जानते हैं? हमारे आतों में एक पारिस्थितिक तंत्र बना हुआ है जिसमें अधिकांश जिवानू है चलती है भोजन के कई अव्याव जैसे कुछ प्रोटीन वविटामिन हमारे शरीर में इन जिवानूं की उपस्तिती के कारण उप्योगी स्वरूप में बदल जाते हैं इनकी जैविक क्रियाओं से ही हमारे आत में कई गैसे भी बनती हैं जैसे हाइड्रोजन सल्फाइट, मिथेन, अमोनिया, आदी मनुशे में जहां छोटी आत, बड़ी आत से जुड़ती है वहां अपेंडिक्स नामक रचना पाई जाती है संभावता पूरू में यहां सेलिलोज का पाचन होता था पचा हुआ भोजन शरीर में कहां कहां पहुंचता होगा और कैसे